अगलों को इस वीडियो में बताओंगा कि आप लोग upstock में आप लोग अपना एक new account कैसे open कर सकते हैं और मैं आप लोग को इस वीडियो में अफ श्टोक में आप लोग को मैं आप पर account बनाकर दिखाओंगा और मैं आप लोग को यहाँ पर account बनाने का पूरा process में जब को यहाँ पर मैं आपको बताने वाला हूँ एकदम मैं आप लोग को यहाँ पर step by step आप लोग को मैं आप पर process बताऊंगा upstock में तो अगर आप लोग को भी account आप लोग यहां पर open करना है तो आप लोग इसी वीडियो को complete देखें तो कि आप लोग को यहां पर complete जानकारी मिलेगा तो आप लोग को मिले वीडियो को नीचे में upstock का link मिलेगा तो आप लोग जैसे उस link पर tap करेंगे आप लोग आ जाए कुछ इसे कार्ट के इंटरफेस पर आप लोग को यहां पर अप्लिकेशन को डाउनलोड लेना है और डाउनलोड करके कि यहां पर पहली बार ओपेन करेंगे तो आपके सामने अब स्टॉक ता पुछ इसकार से इंटरफेस यहां पर देखने को मिलेगा त करेंगे तो आप लोग को यहाँ पर अप मोबाल नमबर डाला है हुग और यहाँ पर साइन आप ये मलोबाल नमबर पर टैब करेंगे इस पर कांट कर्या अब डालेंगे यहाँ पर continue वाले option पर tap करेंगे OTP को डाला और मैंने यहाँ पर continue वाले option पर tap किया तो आप लोग यहाँ पर कुछ इसको कार्ट के अंटरफेस आएगा simple आप लोग यहाँ पर 6 pin का आप लोग यहाँ पर आपको यहाँ पर pin करना हो और pin डालना होगा तो चले मैं यहाँ पर 6 number का यहाँ पर pin को डाल देता हूँ simply आप लोग यहाँ पर continue करेंगे अब आप लोग को यहाँ पर अपना email id डालना होगा तो आप लोग को यहाँ पर अपना email id को डाल देते हैं जैसे कि मैंने अपना email id को डाल दिया और आप लोग यहां पर continue वाले option पर जैसे मैं यहां पर continue वाले option पर टैब कर्ता हूं सिम्पल आप लोग यहां पर अपना paint no inglés डलना है को देट पर तो चलिए में अपर फिल कर लेता हूं सिंप्ल आप लोग को इनक्स्स त्राइब करेंगे में आपदो की सामने अपना मेलोह अपने मेली सिंग्ल आयाां आप Carsonerson कर लेंगे में आपन प्रिजसना भी होगा हूब आप लोग यहां पर एक लाग एक लाग से फाइश लाग फिर आप लोग अपना यहां पर एक्सपरियेंस टो एकुटियाम है अगर आप लोग क्या पर अपना पेनकार्ट को डालेगे फिर आप लोग यहां पर पूप्सनर को choose करेंगी फिर आप लोग यहां पर आपको Pholicity is में आप लोग No करेंगे और यहां पर इसके निचे आप लोग यहां पर Ask करेंगे तो इन सभी को fill करने के बाद आप लोग यहां पर Simply Continue वाब यहां पर पीजिज को मैंने ते Shy वाले Option पर तो आप लोग के सामने कुछ इस परकार के अंटरफेस आएगा और मैं आप लोग को बता दू कि यहाँ पे लिखा रहा है कॉड़े चुलेशन नवीन कुमार हैज बिन इस्टोकफोर जीरो तो मैं आप लोग को बता दू कि यहाँ पे मुझे यहाँ पे एकाउंट जो ओपनिंग का चार्ज नहीं लग रहा है मुझे यहाँ पे बिल्कुल फीरी में एकाउंट ओपनिंग हो रहा है तो मैं आप लोग को बता दू कि क्या होता है कि कभी-कभी आप लोग को यहाँ पे 200 रुपे, 500 रुपे का आप लोग को यहाँ पे account open करने का आपको charge देना परता है तो अभी फिलाल यहाँ पे account opening का charge यहाँ पे बिल्कुल 0 है, अभी यहाँ पे 1 रुपे भी यहाँ पे account opening का charge नहीं लग रहा है और उसके बाद simply आप लोग यहाँ पर I want a stock for a आप लोग 0 के option पर tap करेंगे उसके बाद मेरा यहाँ पर कुछ loading ले रहा है अब आप लोग यहाँ पर अपना digital signature करना होगा और उसके simply आप लोग यहाँ पर continue वाले option पर tap करेंगे जैसा कि मैंने यहाँ पर अपना signature यहाँ पर कर दिया simple आप लोग यहाँ पर continue वाले option पर tap करेंगे और यहाँ पर फिर से आप लोग को यहाँ पर कुछ specific card का loading लेगा और loading लेने के बाद यहाँ पर आपको कुछ specific card से interface देखने को मिलेगा अब बीजी लोकर से आप लोग को यहाँ पर verify करना होगा तो आप लोग को यहाँ पर simply continue ना होके connect ना होके option पर tap करेंगे फिर आप लोग यहाँ पर process करेंगे और उसके बाद यहाँ पर आप लोग को डीजी लोकर से आप लोग को अपना यहाँ पर आधार कार को verify करना होग अब आप लोग को यहां पर अपना अधार नमबर डालना होगा उसके बद आप लोग यहां पर नेक्स्ट वाले ओप्शन पर टैप करेंगे जैसा कि मैंने आपना अधार कार को डाल दिया है मल अधार नमबर को फिर आप लोग यहां पर next वाले ओप्षिन पर टैप करेंगे उसके वर आप लोग के आप लोग के जो भी आपका यहां पर अधार नमबर में आप लोग कहां पर mobile नमबर लिंक होगा उस नमबर पे आपे आप लोग का OTP अएगा आप लोग यहां पे डाल देंगे मैंने आपना OTP को फिल कर दिया simply आप लोग यहां पे continue वाले option पे tap करेंगे अब आप लोग को यहां पे simply allow वाले option पे tap करेंगे अब यहां पे dg locker से verify हो चुका है अब आप लोग को यहाँ पर अपना eq selfie आप लोट करना होगा तो चले बिए आप अपना eq selfie को upload कर दीता हूं मैंने अपना selfie को मैंने यहाँ पर डाल दिया Simply आप लोग यहाँ पर continue करेंगे या नहीं तो आप लोग चाहते तो फिर से photo ले सकते हैं तो चले मैं आपना continue ओले option पे tap करता हूँ, अब आप लोग को यहाँ पे अपना account number को डालना होगा, यानि आप लोग को यहाँ पे अपना bank account को डालना होगा, तो आप लोग को यहाँ पे अपना account holder name, आप लोग को यहाँ पे IFC code, फिर आप लोग को यहाँ पे bank account number, फिर आप यहां पर saving या current account है आप लोग को ऊचूच करना होगा तो चले मैं आप अपना bank detail को fill कर लेता हूँ जैसा कि मैंने आप अपना bank detail को fill कर लिया अब आप लोग कहां पर simply continue वाले option पर tap करेंगे और यहां पर आप लोग के सामने कुछ इस परकार के interface है का simply आप लोग यहां पर देख सकते हैं sign up आपको for free simply आप लोग इस पर tap करेंगे और आप लोग यहां पर continue वाले option पर tap करेंगे क्योंकि मुझे यहां पर account opening का charge नहीं लग रहा है तो आप लोग यहां पर simply continue वाले option पर tap करेंगे और यहां पर आप लोग के सामने कुछ इस परकार के interface हैगा simply आप लोग यहां पर s activate the segment और यहां पर no i later तो आप लोग यहां पर चाहे तो s या no कर सकते हैं आप लोग इसे चाहे तो बाद में भी change कर सकते हैं कोई दिक्कत की बात नहीं है तो मैं यहां पर no वाले option पर रहने ता हूं simply आप लोग यहां पर continue वाले option पर tap करेंगे और यहां पर आप लोग का कुछ इस परकार से आ चुका है option अब आप लोग को यहां पर simply I to do it later के option पर tap करना है simple आप लोग को यहाँ पर e-sign करना होगा आप लोग को यहाँ पर आधार OTP से आप लोग को यहाँ पर e-sign करना होगा simple आप लोग को यहाँ पर आधार OTP के option पर tap करेंगे आप लोग को यहाँ पर simple e-sign now के option पर tap करना proceed to e-sign करना है आप लोग को नीचे option दिख रहा होगा, आपको sign up now, simple आप लोग इस पर tap करेंगे और आप लोग के सामने कुछ इस पर card का आपको यहाँ पर nsdl का आप लोग को यहाँ पर website देखने को मिलेगा simple आप लोग यहाँ पर अधा नमबर को डालेंगे और आप लोग यहाँ पर अपना टीक करेंगे उसके आप लोग यहाँ पर send OTP पर tap करेंगे जैसा कि मैंने अपना अधा नमबर डाल दिया और मैंने यहाँ पर अपना checkbox में टीक किया simply आप लोग यहाँ पर send OTP पर tap करेंगे आप लोग के नंबर पर OTP भेजा गिया अब आप लोग के यहाँ पर simply अपना OTP को डाल देना है जैसा कि मैंने यहाँ अपना OTP को डाल दिया simple आप लोग यहाँ पर verify OTP पर tap करेंगे और आप लोग के यहाँ पे कुछ इस परकार से verify लेगा और यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं e-sign यहाँ पे successful हो चुका है और मेरा यहाँ पे दिखे e-sign यहाँ पे complete हो चुका है और यहाँ पे मेरा e-sign होने के बाद अब आप लोग के यहाँ पे application submit होगा और उसके बाद आप लोग के यहाँ पे demate account आप लोग के यहाँ पे बनकर तयार हो जाएगा इसके लिए आप लोग के यहाँ पे यह तीन दिन का time लेगा आप लोग के यहाँ पर तीन दिन के अंदर ही आप लोग के यहाँ पर डिमेट एकाउंट आप लोग को यहाँ पर बनकर तयार हो जाएगा और यहां पर आप लोग को यूजर नेम और आप लोग को यहां पर लोग इन पासवर्ट आप लोग को दिये जाएगा तो सिंपल आप लोग को यहां पर अपना यूजर नेम और पासवर्ट को आप लोग को यहां पर कोपी कर लेना है उसके बाद सिंपल आप लोग को आना है upstock में और आप लोग को यहाँ पर अपना account को login कर लेना है simple आप लोग यहाँ पर login वाले option पर जाएंगे आप लोग यहाँ पर username डालेंगे और आप लोग यहाँ पर अपना password डालेंगे तो चले मैं आप अपना username और password को डाल देता हूं जैसा कि मैंने यहाँ पर अपना user name और password को डाल दिया simple आप लोग यहाँ पर login वाले option पर tap करेंगे और आप लोग को यहाँ पर date of birth का आप लोग को यहाँ पर year को choose करना है तो मैं यहाँ पर simply अपना year को choose करता हूँ और यहाँ पर अब आप लोग का change password आएगा तो आप लोग को यहाँ पर सबसे पहले अपना password को change करना है आप लोग को यहाँ पर अपना old वाला password डालना है आप लोग को यह new password डालना है फिर आप लोग को यहाँ पर फिर से new password डालेंगे और आप लोग यहाँ पर submit करेंगे जिसमें कि में आप लोग को upstock में आप लोग को यहां पे कैसे upstock को आप लोग को buy करना है, sell करना है, इसमें आप लोग को कैसे अपना fund erase करना है, आप लोग को इसमें अपना deposit कैसे करना है, इसमें आप लोग को share को कैसे buy, sell करना है, इन सभी के बारे में पूरी जान करी बताऊ और इस्में आप लोग को अफ्श टॉक में आप लो futuro करके भी अच्छा खासा इमाउंट की अर्दिंग कर सकते हैं यहाँ पे आप लोग को मीलेगा reffer and earn अप लोग यहाँ पे 5-800-1000 रुपे तक कि आप लोग यहाँ पे इनकम कर सकते हैं इसके लिए आप लोग यहां पर अपस्टोक में अपना एकाउंट जरूर बनाए